हम मुरमुरे का दो तरह से बनाएँगे। एक हम इस तरीके से ट्रे में बनाएँगे। आज हम इस तरीके से ट्रे में सेट करके बनाए और एक हम इसे हाथों से गोल गोल करके लड्डू बनाएँगे जो मार्केट में मिलता है। ये लड्डू एकदम सॉफ्ट बन के तैयार होता है, एक भी हार्ड नहीं होता है। ये लड्डू कोई भी नया हो, बिगनर्स भी बना के तैयार कर लेंगे। तो अगर आपको इसी तरह का रेसिपी देखना है, को इस तरह से लड्डू बनाना है तो इस आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपका भी लड्डू इसी तरीके से बन सके। तो चलते हैं इसे हम बनाने के लिए। हमने यहाँ पे ले लिया है छः कटोरी मुरमुरा और दो कटोरी गुड़ ले लिया है। हमने यहाँ देसी गुड़ ले लिया है। वाइट वाले गुड़ तो बिल्कुल नहीं लेना है। इसे इस तरह से चिक्की वाले गुड़ हमने ले लिया है। इस तरह का डार्क गुड़ लेना है जो चिक्की वाला होता है और आपको सफ़ेद गुड़ तो बिल्कुल ही नहीं लेना है मुरमुरे बनाने के लिए। हम तो अब हम चलते हैं बनाने के लिए। आप जब भी कभी मुरमुरे का लड्डू बनाए तो पहले मुरमुरे को हल्का भून ले। मुरमुरे को हमें एकदम लो फ्लेम में रोस्ट कर लेना है। मुरमुरा अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। आप मुरमुरा को इस तरीके से चेक कर सकते हैं। अब जब भी मुरमुरा को चेक करें, आप हाथ में इसे इस, आप उंगलियों में इसे इस तरीके से दबाएँ तो ये इस तरह का पाउडर बन जाएगा। तो यानी आपका मुरमुरा अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। इसे हम, इस गैस को हम बंद कर देंगे और इसे हम एक थाली में पलट लेंगे। इस मुरमुरे लड्डू में हम तिल डाल के बनाएँगे। तिल डालने से ये एकदम, तिल डालकर मुरमुरा लड्डू बनाने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। तो हमने यहाँ पे दो चम्मच तिल ले लिया है। इसे हम रोस्ट कर लेंगे। तिल में कलर आने लगा है, इसका मतलब ये भून चुका है। इसे भी हम एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं। इसे, इसी कढ़ाई में अब हम गुड़ का चाशनी बनाएँगे। तो यहाँ पे हमने एक टेबलस्पून घी ले लिया है। घी डालने से मुरमुरा लड्डू में शाइनिंग आ जाता है और ये कड़क भी नहीं बनता है। हमने यहाँ पे दो कटोरी गुड़ लिया है, उसे डाल देंगे। गुड़ को हमने काट के ले लिया है ताकि ये काट के लेने से ये जल्दी से मेल्ट हो जाता है। जो पानी डाल के बनाते हैं फिर वो उतना टेस्ट नहीं लगता है और इस तरह से बनाने से वो टेस्टी भी बनता है, दुकान की तरह बनता है।
गुड़ में झाग आना स्टार्ट हो चुका है। अगर गुड़ में बबल्स आना स्टार्ट हो जाता है तो समझिए आपका गुड़ बनके तैयार हो गया है। बस हमें इस, इसमें एक दो बार गुड़ में झाग आ जाए और इसे चेक करने का एक और तरीका है। गुड़ को हम एक कटोरी में पानी लेके और फिर इसमें हम डाल के दो तीन मिनट के लिए इसे छोड़ के फिर हम बाद में चेक करेंगे। ये अभी हुआ नहीं है, थोड़ा सा और ये हार्ड होगा, इसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। गैस को हमेशा लो फ्लेम में ही रखें, इसमें इसमें जल्दी से डार्क कलर आने लगता है। अब हम एक बार फिर से गुड़ इसमें लेंगे। इसे हम दो तीन मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे। इसे अब हम इकट्ठा करके देख लेते हैं। अभी ये गुड़ हुआ नहीं है। ये इस तरीके से टाइट हो जाता है तो इसका मतलब गुड़ हो, तैयार हो चुका है। इसे अगर हम ज़्यादा हार्ड कर लेंगे फिर हमारा लड्डू भी हार्ड हो जाएगा। अब हम इसी में अब ये तैयार हो चुका है, इसमें हम मुरमुरे को डाल देंगे, फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसी में हम सारा मुरमुरे को डालेंगे। हमने इसी में मुरमुरे और तिल को डाल दिया है और इसे हम जल्दी जल्दी इस तरीके से मिला लेंगे। इसे आप चाहे दूसरी बर्तन में भी कर सकते थे, लेकिन हम इसी कढ़ाई में करेंगे इसे। पहले तो मैं इस प्लेट में बनाऊँगी जिसे लड्डू बनाना नहीं आता हो। एक ट्रे ले ले या फिर थाली ले ले, उसी में फैला के बना सकते हैं। इसे हमें जल्दी से इस तरीके से फैला लेना है। हाथ में तेल लगा के उसे इस तरीके से दबा लेना है। हमने यहाँ पे इसे इस ट्रे में जमा लिया है। अब इसे हम कुछ देर के लिए छोड़ देंगे तो ये ठंडा होके अपने आप ही जम जाएगा। अब जो बच गया है उसे हम अच्छी तरह से कढ़ाई में मिला लेते हैं।
हाथों में हम हल्का सा पानी लगा लेंगे और इसे इस तरीके से लड्डू का शेप देंगे। अभी ये गरम है, इसे हम हल्का ठंडा कर लेंगे। गरम गरम में ये लड्डू नहीं बनेगा। हम्म। हम एक थाली में पलट लेते हैं। अब हम इसका लड्डू बना के चेक कर लेते हैं। अगर आप इसे जब ये ठंडा हो जाए हल्का, जब ये छूने लायक ठंडा हो जाए, फिर आप इसका लड्डू बनाएँ तो ये लड्डू आराम से बन जाता है। ये देखिए, इसी तरह से आप भी हाथ में पानी लगाकर लड्डू बनाएँ। इसी तरह हम सारे लड्डू को बना लेंगे। हमने यहाँ पे दो तरीके से लड्डू बनके तैयार कर लिया है। एक को हमने इस तरीके से जमा लिया है। में हमने इसे इस तरह से ट्रे में जमा लिया था। अगर जिसे हाथ से लड्डू बनाने ना आता हो तो वो इस तरीके से बना सकता है। कोई आप कोई थाली ले ले या फिर ट्रे ले ले, उसी में इसे डाल के इस तरह से फैला के बना ले। इसे हम निकाल के दिखाते हैं। ये रहा, ये एक पट्टी की तरह बनके तैयार हो चुका है। ये हमारा ट्रे वाला मुरमुरे का लड्डू बनके तैयार हो गया है। और मैं एक आपको हाथों वाला लड्डू दिखाता हूँ जो कि आपको मार्केट में मिलता है। इसे हमने इस तरीके से बनाए, एकदम ये सॉफ्ट बना है, हार्ड ये बिल्कुल नहीं है। इसका आवाज़ भी सुन सकते, ये आवाज़ कर रहा है पर ये अंदर से एकदम सॉफ्ट है। इसे हम तोड़ के दिखाते हैं। ये देखिए, ये इतना लड्डू सॉफ्ट बना है। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और हम इसी तरह नई नई रेसिपी लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।